Hello everyone, this is UTKARSH Shukla from UTKARSH EDUCATION. विभिन्न एग्जाम्स में पूछे जाने वाली जीएस के लिए ट्रिक्स में आज हम पढ़ेंगे कि भारतीय कला और संस्कृति में जो प्रमुख दर्शन बताए गए हैं उन्हें किसने दिया और उन्हें आप एक ट्रिक के माध्यम से किस तरह से आराम से याद कर सकते हैं। ट्रिक को पढ़ने का तरीका ये है कि इस ट्रिक का पहले आप मेन थ्योरी पढ़िएगा जो ये है, और उसके बाद मैं उसकी ट्रिक बताऊंगा, जिससे आपका ओरिजिनल कंटेंट और ट्रिक कंटेंट दोनों तैयार हो जाएगा। अगर आपको मेरी ट्रिक पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे मुझे सपोर्ट मिलेगा। मैं अपने यूट्यूब चैनल पे सभी सब्जेक्ट्स की ट्रिक डालता रहता हूँ और उनसे संबंधित पूरे पूरे लेक्चर भी डालता रहता हूँ, तो उनको देखिए, आपको उनसे बहुत फ़ायदा मिलेगा। मेरी सभी ट्रिक्स की पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है। आइए अब पढ़ना शुरू करते हैं कि भारत में प्रमुख दर्शन और उनके प्रवर्तक कौन-कौन हैं। चार्वाक दर्शन चार्वाक ने दिया है, योग दर्शन पतंजलि ने दिया है, सांख्य दर्शन कपिल ने दिया है, न्याय दर्शन गौतम ने दिया है, पूर्व मीमांसा जैमिनी ने दिया है, उत्तर मीमांसा बादरायण ने दिया है और वैशेषिक दर्शन कणाद ने दिया है, जिन्होंने परमाणु की खोज भी, जिन्हें परमाणु भारतीय संस्कृति में परमाणु की खोज कर, करने वाला ऋषि भी कहा जाता है। कण जो है ना, कणाद के नाम पे ही पड़ा था कि अणु और कण इन्हीं के नाम से पड़े हैं। इन, इनमें होता क्या है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, उसके लिए एक अलग से लेक्चर आएगा कि इन सभी दर्शनों का में प्रमुख बातें क्या कही गई हैं, वो लंबा लेक्चर होगा आराम से। अभी आप इनकी बस ट्रिक्स याद रखिए। ट्रिक है, <coughs> चार वकील यमुना नदी के पूर्व में बैठकर न्याय की गति पर एटॉमिक लेवल की विशेष चर्चा कर रहे थे। यमुना नदी के पूर्व में बैठे हुए थे चार वकील और न्याय कितना तेज है उस पर एटॉमिक लेवल की विशेष चर्चा हो रही थी। कपिल ने मुकदमों की संख्या को लेकर, दो वकील, उनमें से दो वकील का नाम है, एक का कपिल एक का नारायण। कपिल ने मुकदमों की संख्या को लेकर नारायण से यह उत्तर मांगा कि जेल में कैदियों की कुल योग कितना है, जेल में कुल कैदी हैं कितने। इस तरह से इस कहानी को आपको दिमाग में रखना है। अब आप इस कहानी के माध्यम से याद कैसे करेंगे? चार वकील से आप चार वाक याद करेंगे। चार से चार वाक, वकील का वक से आप चार वाक का वाक याद कर लेंगे तो चार वकील चार वाक। यमुना नदी के पूर्व में, तो जैमिनी यानी जमुना यहाँ से आएगा और पूर्व मीमांसा का पूर्व से आप यमुना नदी के पूर्व से आप पूर्व मीमांसा जैमिनी ने दिया, ये याद हो जाएगा। न्याय की गति, तो न्याय दर्शन गौतम ने दिया है, तो आप गौतम से गति से गौतम और न्याय से न्याय दर्शन याद रख लेंगे। एटॉमिक लेवल की विशेष चर्चा, एटॉमिक मैंने अभी कहा कि परमाणु की खोज कणाद को दिया जाता है, ये आपको फैक्ट याद रखना पड़ेगा, ये आता भी है अलग से फैक्ट। तो एटॉमिक लेवल से आप कणाद याद रखेंगे।
और विशेष से आप वैशेषिक दर्शन को याद रखेंगे। कपिल ने मुकदमों की संख्या को लेकर, अब सांख्य दर्शन कपिल ने दिया है तो संख्या से सांख्य और कपिल तो कपिल लिखा ही हुआ है। नारायण से यह उत्तर मांगा तो उत्तर मीमांसा बादरायण ने दिया है तो बादरायण और नारायण से आप एक दूसरे को याद कर लेंगे और उत्तर से उत्तर मीमांसा याद हो जाएगा। जेल में कैदियों का कुल योग कितना है तो जेल से जल या पतंजलि याद हो जाएँगे आपको और योग से योग दर्शन याद हो जाएगा। हालाँकि योग पतंजलि ने दिया ही जनरली, अब चूंकि योग दिवस भी एक फैक्ट बन गया है तो पूछा जाने लगा है तो आपको जनरली याद होगा ही, पर आपको पतंजलि को जेल से याद रखना है और योग दर्शन को योग से याद रखना है। इस तरह से सिंपल ट्रिक के माध्यम से जो टोटल हमारे सात प्रमुख दर्शन हैं, जिनको मैं सलाह दूंगा कि इनकी एक एक किताब प्रॉपर खरीद के आराम से खुद पढ़ा करो, जिससे तुम्हारा जो फिलोसॉफिकल माइंड है वो और ज़्यादा इम्प्रूव इम्प्रूव हो जाएगा, क्योंकि मैंने तो ये किया है, उससे जीवन में बहुत फ़ायदा भी मिलता है। इस ट्रिक के माध्यम से आपको ये पढ़ना है, ट्रिक रजिस्टर में ट्रिक को लिख लेना, कोई कन्फ्यूजन हो तो पूछ लेना कमेंट बॉक्स में। किसी की ट्रिक चाहिए हो पर्सनली तो टेलीग्राम पे मैसेज कर देना या फिर यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं उसकी भी ट्रिक बना के आपको दे दूंगा। अब आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Thank you very much. जय हिंद।